आज हम लोग बात करेंगे biochemistry पेपर टू का 2014 का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। इसका सारा एडजेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे पहले, और उसमें एडजेक्टिव में एक्स्ट्रा पॉइंट भी एक्सप्लेन करते चलेंगे। फॉर एग्जांपल पहला देखते हैं, enumerate the sulphur containing amino acid. Sulphur containing, sulphur containing कौन सा एमिनो एसिड है? तो सिस्टीन और मिथियोनिन है, ठीक है। लेकिन वाइवा में अगर ये दोनों बता दीजिएगा तो बोलता है कि मिथियोनिन का कोडॉन क्या है, तो ए यू जी है, ठीक है। और सिस्टीन का क्या कोडॉन है, यू जी यू है, यू जी सी है। जैसे जैसे आप क्वेश्चन का जवाब देते जाइएगा बढ़ते जाता है। पहले इसका पूछता है लोग, मेरे से खुद पूछा गया था, तो फिर ये बात पहले ये बात पूछा जाएगा कि सल्फर कंटेनिंग बताइए, तो बता दीजिएगा सिस्टीन मिथियोनिन। तो उसके बाद पूछेगा मिथियोनिन के कोडॉन के क्या नाम है, तो ए यू जी भी बता दिए थे, लेकिन इसका हम भूल गए थे, इसीलिए लिख दिए हैं यू जी, यू जी यू और यू जी सी। तो इस तरह से क्वेश्चन बढ़ते चला जाता है। आगे हम लोग बात करेंगे, आ, आप लोग को दिख रहा है कि नहीं? हाँ दिख रहा है, एक सेकंड मोड़ ले रहे हैं, अच्छे से दिखेगा। हाँ दिख रहा है, थोड़ा फोकस भी हो गया। अब आगे बढ़ते हम लोग, enumerate the source from which taurocholic acid synthesize. देखिए टोरोकोलिक के कोलिक एसिड भी बोलते हैं, ठीक है। ये फैट फैट इमल्सीफाइंग इमल्सीफायर है। देखिए फैट इमल्सीफिकेशन में काम करता है, इमल्सीफायर है। और ये कहाँ मिलता है, इसका सोर्स क्या है, सिंथेसाइज क्या करता है? Enumerate the source from which taurocholic acid synthesize, bile salt से ये बनता है। सोर्स पूछ रहा था ना, बाइल सल्ट से। देखिए बाइल सल्ट में क्या होता है, सोडियम टोरोकोलरेट होता है, टोरोकोलरेट, सोडियम टोरोकोलरेट को ही बाइल सल्ट बोलते हैं, जिससे टोरोकोलिक एसिड या कोलिक एसिड बनता है, जो एक फैट इमल्सीफायर है। समझ गए। आगे हम लोग पढ़ेंगे enumerate the source from which propionyl coenzyme is formed by the beta oxidation. मतलब प्रोपेनाइल कोएंजाइम फॉर्मेशन होता है बीटा ऑक्सीडेशन से, किस चीज़ से, सोर्स पूछ रहा है, तो किस चीज़ से पूछ रहा है, तो होगा oxidation of odd carbon chain fatty acid से, oxidation of odd carbon chain fatty acid से ये कौन बनता है, प्रोपेनाइल कोएंजाइम। इसका और भी सोर्स है, जैसे methionine, amino acid, threonine, valine and isoleucine, ये सब भी सोर्स है इसका। उसके बाद है आपका keratin, carnitine, carnitine shuttle is, carnitine shuttle involve, माने कार्निटीन शटल किसमें इन्वॉल्व होता है, transport of, transport of dot dot from cytosol to mitochondria, fill in the blanks. तो यहाँ पर लिखेगा जो डॉट डॉट है वहाँ पर लिखेगा active, active fatty एसिड में, एक्टिव फैटी एसिड में या लॉन्ग चैन फैटी एसिड में, यहाँ लिख सकते हैं आप, सिस्टॉल से, सिस्टॉल मतलब सेल का साइटोप्लाज्म से आपको माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में, वो माइटोकॉन्ड्रिया के साइटोप्लाज्म में पहुंचाने का ये काम करता है ये शटल। क्या नाम है इसका? कैरनिटीन, कैरनिटीन, कैरनिटीन शटल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये, अम, क्रिटिकल रोल करता है एनर्जी प्रोडक्शन में, क्योंकि इंपॉर्टेंट है इसीलिए बोले, ठीक है। बहुत सारा ड्रग्स इसको इनहिबिट भी करने लगता है, जैसे इनहिबिटेड बाई मेलानो, मैलोनाइल कोएंजाइम में, ये जो शटल है इनहिबिटेड भी हो जाता है। इनहिबिट किससे द्वारा हो जाता है? मेलानो, मेलोनाइल कोएंजाइम ए के द्वारा। Digestive enzyme belong to class of enzyme. देखिए तो कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम है वो हाइड्रोलेज क्लास के अंतर्गत आता है। ऐसे डाइजेशन का मतलब ही हाइड्रोलिसिस है, तो हाइड्रोलेज ही होगा एंजाइम, वो क्लास जो भी होगा। आगे हम लोग बात करेंगे name the enzyme involve in phase two metabolism of xenobiotics. Xenobiotics दो नाम बताइए, फेज टू में एंजाइम जो इन्वॉल्व होता है, जो फेज टू में इन्वॉल्व होता है मेटाबॉलिज्म में जेनोबायोटिक्स में, उसका नाम बताइए। तो नाम पहले जान लीजिए, यूडीपी ग्लूक्रोनाइल ट्रांसफरेज। ये यूडीपी ग्लूक्रोनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम जो है फेज टू में जेनोबायोटिक्स में एंजाइम के रूप में यूज होता है, ठीक है। ये जेनोबायोटिक्स क्या है दिमाग में आ रहा होगा, तो फॉरेन टू एनिमल लाइफ, जैसे हमारे बॉडी में कोई भी फॉरेन केमिकल हो, वायरस हो, बैक्टीरिया हो, कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स हो, सब्सटेंस हो, उसके, उसका स्टडी करना, उस पर, रोकना उस तरह का, तो उसको हम लोग जेनोबायोटिक्स के अंतर्गत रखते हैं। ये वास्ट साइंस है। एंड देखिए इसका और भी काम है, जैसे ये कैटलाइज करता है transfer of glucuronic acid, glucuronic acid to small hydrophobic molecules को, ठीक है। कहाँ कह रहा है, देखिए कैटलाइज करता है transfer of glucuronic acid to small hydrophobic molecules, मतलब ग्लूक्रोनिक एसिड बड़ा होता है उसको स्मॉल हाइड्रोफोबिक, जो वाटर लविंग नहीं हेटिंग हो, मॉलिक्यूल्स में तोड़ता है, ट्रांसफ़र करता है और उसको ये कैटलाइज करता है ट्रांसफ़र प्रोसेस को। आगे हम लोग बात करेंगे explain why glucose is non reducing, explain why sucrose, sorry glucose बोल दिए, सुक्रोज इज नॉन रिड्यूसिंग, क्योंकि फ्री रिड्यूसिंग ग्रुप इसमें नहीं अवेलेबल होते हैं, नॉट अवेलेबल, बिकॉज जो लिंकेज होता है वन टू लिंकेज होता है, ठीक है। Glycosidic bond between two first carbon of glucose, glucose के फर्स्ट कार्बन से और सेकेंड कार्बन ऑफ फ्रुक्टोज, इसीलिए C one C two linkage इसको बोलते हैं, इसीलिए इसमें आ, आपका ये नहीं होता है, ये रिड्यूसिंग कैपेबिलिटी नहीं होता है।
आगे बात करेंगे हम लोग, enumerate the source of vitamin whose deficiency cause scurvy. कौन वो विटामिन, अ, का नाम नहीं बताना है, लेकिन उसका सोर्स बताना है। तो स्कर्वी किसके कमी से होता है? विटामिन सी के। तो इसका सोर्स क्या होगा? जितना सिट्रस फ्रूट होगा, ठीक है, सिट्रस चीज़ में मिलता है, citrus fruit, amla, guava, green vegetable and tomato, और पोटैटोज़ में भी थोड़ा बहुत मिल जाता है। तो ये सब क्या है? सिट्रस फ्रूट, हम्म, ये विटामिन सी का सोर्स हो गया। या बोलिए कि स्कर्वी को, अ, ख़त्म करने के लिए यूजफुल हो जाएगा, कुछ भी बोल सकते हैं। अब है enumerate the cause of marasmus. Marasmus, marasmus जो है ये देखिए, एक होता है क्लीरोसिस और एक होता है मरसमस। तो क्लीरोसिस जो होता है ना प्रोटीन डिफिशियंसी होता है, मरसमस जो होता है कैलोरी, मतलब इसमें फूड डिफिशियंसी से होता है, मान के चलिए जाए तो, ठीक है। Due to deficiency of calories in children under one year, एक साल से छोटे बच्चे में अगर फूड का स्कारसिटी हो जाता है, स्कारसिटी ऑफ फूड और पॉवर्टी के मतलब गरीबी के कारण और ये सब होने का ज़्यादा चांसेस बढ़ जाता है, ठीक है। आगे एक लास्ट क्वेश्चन है, but, but not, not least, name two enzyme which required zinc as a cofactor. Zinc क्या हो? कोफैक्टर की तरह हो। तो carbonic anhydrase and alcohol, alcohol dehydrogenase. Carbonic anhydrase तो आप जानबे करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे फास्टेस्ट एंजाइम अभी तक किया गया है कि एक सेकंड में दस हज़ार मॉलिक्यूल्स को ये टर्नओवर कर सकता है, ठीक है। दस हज़ार नहीं, दस लाख है, लाखों में है, सॉरी, तो ये लाखों में है, आरबीसी में होता है, ठीक है। ये सी ओ टू को किस में चेंज करता है? सी ओ टू को कार्बोनेट में चेंज करता है, S C O three minus plus H plus में, अ, कन्वर्ट करता है, जिससे क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है, सी ओ टू का एलिमिनेशन होता है, वाटर भी लेता है ये, ठीक है, वाटर भी लेता है। अब आगे इसका क्या काम है अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज को, तो ये इथेनॉल को एस्टल्डिहाइड, एस्टल्डिहाइड से पहले एसिटिक एसिड और फाइनली कार्बन डाइऑक्साइड और सी ओ टू में बदल देता है, ठीक है। ये किसका काम है आपका, अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज का। इसका भी कोफैक्टर कौन है, जिंक है, और इसका भी कोफैक्टर कौन है, जिंक है। तो फिर हम लोग आगे के देख लीजिए, क्योंकि देखिए एक साल में चार पेपर होता है, तो बायोकेमिस्ट्री का ये सेकंड देखिए, सेकंड है ना, फर्स्ट होता है, फर्स्ट प्रोफेशनल एग्जाम 2014 का ये फर्स्ट है, तो फर्स्ट का दो हम लोग पढ़ चुके हैं, इस सेकंड का ये, फर्स्ट पेपर अभी हम लोग पढ़ेंगे। अभी जो पढ़ रहे थे फर्स्ट का आ, सेकंड पेपर पढ़ रहे थे, तो अब नेक्स्ट टाइम पे ये वाला पेपर पढ़ेंगे। थैंक यू, जय हिंद।